Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे mawa chocolate modak. Mawa chocolate modak बनाने के लिए ये मैंने दो सौ ग्राम मावा लिया है। इसे हम पैन में ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें स्लो फ्लेम पे ही कुक करना है। जब मावा गर्म हो जाए और थोड़ा मेल्ट होने लगे तब हमें इसमें one T S P coffee powder और साथ ही one and half table spoon जितना कोको पाउडर ऐड करना है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। कोको पाउडर हमेशा अच्छे ब्रांड का लेवें, वरना कोको पाउडर का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन अगर आपको ये ड्राई लगे तो आप इसमें वन टी एस पी जितना मिल्क ऐड कर सकते हैं। मेरा मिक्सचर इतना ड्राई नहीं है तो मैं हाफ टी एस पी जितना ही मिल्क ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसे चार से पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे अच्छे से कुक कर लूँगी। इसे मैंने चार से पाँच मिनट के लिए पका लिया है। अब ये एक डो की जैसे एक साथ हो गया है पूरा। अब हम फ्लेम ऑफ करेंगे और इस मिक्सचर को एक प्लेट में निकाल कर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। हमारा मावा जब ठंडा हो जाए तभी हमें इसमें शक्कर ऐड करनी है। ये मैंने वन फोर्थ कप जितनी शक्कर ली है। अगर आप बाज़ार वाली पिसी हुई शक्कर लेते हैं तो उसे आप थोड़ा सा ज़्यादा डालें, क्योंकि बाज़ार वाली शक्कर थोड़ी कम मीठी होती है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैं वन टेबल स्पून जितनी शक्कर और ऐड कर रही हूँ। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डो अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी मैंने थोड़ी सी Chocolate वर्मिसेली ली है, ये टोटली ऑप्शनल है। अब हमारे मिक्सचर की हम एक बोल बना लेंगे और वर्मिसेली में उसे कोट कर देंगे। ये मैंने मोदक का मोल्ड लिया है जिसे मैंने अंदर की तरफ घी लगा दिया था। बोल को हम इसमें डाल देंगे और सभी साइड को अच्छे से प्रेस करके इसकी शेप देंगे। अब जो ये बीच में स्पेस हो गया है इसमें भी हम मिक्सचर फिल करके अच्छे से प्रेस कर देंगे। हमें मोदक को इस तरह से नीचे से पकड़ के निकालना है। इसी तरह से हम सारे मोदक बना लेंगे। इस मेजरमेंट से आपके इस साइज़ के बारह से तेरह मोदक बन जाएंगे। तो तैयार है हमारे chocolate modak. If you like my video then please like, comment, share and subscribe to my channel. Thank you.